नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जेड नाम वालों का साल 2021 और साल 2022 का समय कैसा बीतेगा। इन दो वर्षों में आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें।
मित्रों, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं।
मित्रों, आने वाले दो वर्षों में अगर आपके व्यापार की बात करें, आपके बिजनेस की बात करें तो साल 2021 और साल 2022 में आपके बिजनेस के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। इन दो वर्षों में आपको अपने व्यापार के क्षेत्र में किसी भी काम को करने में पूरा मेहनत, पूरा परिश्रम करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके व्यापार के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। इन दो वर्षों में आपके व्यापार के क्षेत्र में आपके जो सीनियर होंगे, आपके जो अनुभवी लोग होंगे, उन लोगों का मार्गदर्शन, उन लोगों का सहयोग, उनका सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में अगर आपके नौकरी की बात करें तो नौकरी के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। दोस्तों, इन दो वर्षों में आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके बॉस या आपके सीनियर के द्वारा आपको जो भी काम दिया जाए, आपको जो भी टास्क दिया जाए, तो उस काम को मेहनत, ईमानदारी और एकाग्रता के साथ आपको पूरा करना होगा। वैसे आने वाले दो वर्षों में अगर आपके सेहत की बात करें तो सेहत के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा।
इन दो वर्षों में आपके स्वास्थ्य के मामलों में भगवान शनिदेव का साथ, भगवान शनिदेव का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो यही था आपके आने वाले समय का राशिफल। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले दो वर्षों में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर और शानदार होगा। दोस्तों, आने वाले दो वर्षों में अपने समय को बेहतर और शानदार बनाने के लिए आपको हर सोमवार के दिन महादेव की पूजा करनी चाहिए। सोमवार के दिन आपको शिवलिंग पर जल चढ़ाना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बजरंग बली कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।